अब पढ़ाई अपनी तेज कर लेजे क्योंकि अब लापरवाही बिल्कुल भी करने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप लोग के पास भी तो न्यूज जाही रही होगी कि जो आयोग वेगर है उसा अगठर हो गया है उसकी अध्यक्षा को चुना जा चुका है तो काम तेडी से होगा अब आप लोग भी देखेंगे कि अभी बहुत सारी जैसे पुलिस भरती वाली परिक्षा थी एंडिया की परिक्षा थी हम लोग की तो सारी परिक्षा हैं हो रही है और आगे जो बहुत दिन से पेंडिंग है अब उन पर ही नजर जाएगी सरकार की तो कहने का मतलब कि आप अपने तयारी मजबूत रखिए बाकी जो भी होगा आगे देखा जाएगा इसके साथ ही मैं कुछ चीज ऐसी बताऊंगी जिस पर ध्यान देना जरूरी है वह यह कि जैसे कहते हैं कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो बहुत जादे पर दिमां का यूज यह करते ह कि इसे बाते करेंगे आपके सामने कि आपका रुका हुआ सारा काम हो जायेगा है ना आपके जो चैयन ट्रक्रिया होगी उसमें कोई धांज़ी नहीं होगी बहुत सारे ऐसे ग्रूप आएंगे आपके सामें वह आपसे तरह तरह की बाते करेंगे अगर आप उसमें इन्वाल बूए तो बाद में आपसे बहुत सारी कहते हैं कि मरद भी मांगी जाएगी ब आपको अब इन चीजों में बिलकुल भी नहीं पढ़ना है और नहीं किसी और से मतलब रखना है देखें किया नहीं दोस्कों मैं इस चीज को बहुत अच्छे से महसूस करती हूं और यह चीज मैंने सीखा जानते हैं क्या जैसे पहले क्या था कि मैं हमेशा कहते हैं कि समय गवाया है एक टाइम में तयारी नहीं करती थी लेकिन वहाँ पर रिष्टे अच्छे हैं क्या है क्या नहीं है अगर इन समय उपर कभी ध्यान नहीं दे पाएंगे आप करना ही पुछ नहीं डिया आप इस चक्त पराइड करना ही पड़े बाकी चीजह से आप इस चक्त पर मिन आप पड़े कि कौन मेरा फ्रैंड है कौन मुस्यरोट इसको मनाना है कोँन ना खुश है किसी से कोई मतलब नहीं अब क्या है अब मेरी जो आदत है नग्य जो अभने पडोस में भी कोई है तो मैं उतना ही मतलब रखती हूं जितना जरूरी होता है क्योंकि मुझे पता है कि अपने पास इतना टाइम नहीं रखना है कि हम बैठके गप्पे शप्पे लड़ाएं और हमारा दिन ऐसे ही बीट जाए और हम कुछ करे ना अपने लिए कुछ करे ना आदा तैसी बन गई है और देखते हैं ना कि यह 24 घंटे जो होते हैं ना मैं तो यहीं सोचते हूं कि लोगों को पास टाइम कैसे बच जाता है बागी चीजों के लिए यानि कि वो अपने काम को कही ना कहीं से इग्णोर कर रहा है तभी वो दूसरे चीज में इन्वाल्व करना है यह करना यह करना इस तरह से काम को भी मैसे करती थी अब मेरी आदत में है कि इतने तक यह काम पर ले ना इतने दिर रेस्ट करना है फिर उसके बाद यह करना यह करना मेरे तो सारे काम लगे होते हैं जब तक मैं रात ने सोरे नहीं जाती हूं और सुबह चार बजे क को पटरी पर लाई इस तरह से करके मैं मेरा जो सब कुछ बिखरा हुआ था उसको मैंने समेटा और मैंने अपने जीवन को पटरी पर लाने का काम किया और आगे भी ऐसा अब एक होता है ना कि आपका एक आपकी दोर ग्रिष्टी जो होती है वो क्लियर हो जाती है कुछ समय के बात कि आप क्या कर रहा है और का रिजल्ट क्या आएगा मुझे ऐसा लगता है कि यह चीजे जो मैं करती हूं और मैं ही नहीं करती हूं मैंने सीखा है यह सारी चीजे अपने जिसको मैं आदर्ष मानती हूं जो बड़ी बड़ी लोग है जिनको मैं सुनती थी उनसे मैंने वह लोग भी यह काम करते हैं और वह अपने जीवन को सही दिशा में ले जा पा रहे हैं क्योंकि दूसरों के लिए समय देना सबसे बड़ी बेवकूफी है आज कल के जमाने में तो इसलिए अब आप लोग कहीं भी इधर उदर नहीं जो बहुत जादे अभी समार्ट बनेगा समझदार बनेगा जैसे भविषय वक्ता बनेगा कि भविषय की सारी जानकारी होते हैं पहले से ही होती है कि यह होगा वह होगा ऐसा होगा और रहती है उसमें 99% बाते निगेटिव रहती है तो ऐसे लोगों का तो कुछ भी नहीं होने वाला है आप शांत रहिए ऐसे कर दीजे उस जीवन का से सोचे कि यह कुछ है ही नहीं यह पूरा यह एक-दो साल दे दीजे अपने पढ़ाई को और देखे फिर जीवन भर आप आराम करेंगे आनंद के साथ रहेंगे जैसे कि आज मैं अपने जीवन को जी पा रहे हूं कोई वीचिस खरीद नहीं है तो म पूरी नहीं होती थी अब पूरी हो भी जाती पैसे की बात नहीं होती है पैसे से तो मैं शुरू से जॉब करती हूं पैसे से इंसान हर्ची नहीं खरीच चकता है एक होता है अंदरोनी खुशी होती है जब आप जॉब में होंगे सक्सेस होंगे तो एक अंदर से जो एक मा कोई भी नहीं दे सकता है तो इसे लिए जौब में होना बहुत जरूरी है आप एक जगह इस थाई रूप से हो जाए उसके बाद आपके पास तमाम रास्ते हैं कोई भी बारबर मैं कहती हूं कि अपना कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता है अगर आपको नहीं पसंद आत मैं इसान को बता रही थी अपने बेटे को वो मुझे आद है तो मैं अपनों कोई वगता रही तक हम लोगों तुम यह सोचना कि बारे पर जाते जाते या एक पर जाते जाते दस मिनट का पांच मिनट का अंतर यह मुझे चीज एकदम समझ में आ जाने चाहिए और मुशन पर जुट जाओ अब वहां पर रुकने का कोई चांस नहीं है क्योंकि अगर मैं रुखी तो आप लोग इसी तरह से कहते हैं कि अपने आपको बच्चा समझे लोग आपको पागल कहते हैं आपको कुछ भी कहें जो पागल पंथी करना है करिए लेकिन अपने जो चीजें हैं अपने पढ़ाई का जो मैटर है उसको आप किसी भी तरीके से समझने का प्रयास करिए और इसी तरह से समय का महत तो समझे एक एक मिनट यह जो घड़ी है ना हमेशा आपके आँख के सामने होनी चाहिए इर्दगेद होनी चाहिए घड़ी देखके उठिए सोईए खाईए पीजिए पढ़ि यह बहुत बड़ी चीज नहीं है कि मेरे पास टाइम नहीं मिलता है क्यों कि हम थोड़ा सा अपने शरीर को चाहते हैं आराम कर ले बस वही काम थोड़ा सा त्याग जिस दिन से करना सीख लिए उस दिन जानी है कि आपा जीवन बदल गया तैयार हो जाईए पूरे जीवन किसे अच्छा वह यह लिए एक दो साल जेहल लो जब तक तक तयारी करना पाया जाता है तो पहलं आती उसमें कितली बदल आ ता हो बेसे ही था से रहा है यह सारी चीज जहलना पड़ेगाई जीवन में जो अभी चल रहा है यह भी कितल आती हैं इससमें चाहरी चीज़ें दुख को कस्ट को positive way में लीजिए जिसके जीवन में दुख और कस्ट आता है वो कुछ कर्द दिखाने के लिए आता है ये मेरा विश्वास है खुद का विश्वास है मेरा आजमाया हुआ है मैंने आप लोग मेरे सारी स्टोरी जानते हैं अगर ये शायद चीजे मेरे साथ न करने का एक कहते हैं कि जुनूर लाना चाहिए एक अपने आप से वादा करना चाहिए अपने उपर विश्वास करना चाहिए कि अब मुझे अपने आपको साबित करना है ये जो जीवन में दुख तकलीफ आई है इसको मुझे खतम करना है अभी जो भी समय है वो मेरे हाथ म अब इसको बदलना है अपने माबाप को अपने परिवार को जो भी गरीबी है इससी जो भी है उसको सुधारना है अब यह काम मुझे करके दिखाना है और एक होते हैं ना कुछ लोग नाम के भूखे होते हैं जैसे मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब मेरी कुई तारीफ इक अपने अंदर अबर ग्रता है को अबक्त आपको अपने अंदर लानी पड़ेगी किसकी भूख प्रसिद्धी की भूख कुछ कर दिखाने की भूख वह भूख जब तक आपको ऐसे तड़प नहीं आएगी तड़प अपने अंदर तब तक आप सफल नहीं होंगे तो भाईया वह समय आ चुका है अब यह मत देखिए कि अब डेट आएगी तब अब कोई नया कई चाOUGH सन्गा आदेस आएगा तब कुछ नहीं जीवन में एक दो साल अब से भी आभी तक आप illegally किया जीरो किया कुछ भी ने किया किए कुछ भी किया यह कुछ हैं देर हो गई कुछ नहीं गलती की अभी तक कुछ नहीं सब खतम अब से नया जीवन कल से जब से मेरी वीडियो देख रहा है कल से नया टार्गेट बनाईए करना शुरू करिए और अब देखिए 100% मैं विश्वास के साथ कहती हूं दावे के साथ कहती हूं कोई ऐसा काम नहीं से अच्छा है अपने आप विश्वास करके देखा जाए आप निर्भर बने किसी को पर डिपेंड नहीं रहना है अकेले हर काम करना सीखें हर चीज आप कर सकते हैं ठीक है तो चलिए मिलते है नेक्स्ट वीडियो कोई बात होगी तो कमेंट के मादर बताईएगा